हेलो दोस्तों, मेरा नाम है जतिंदर और आप देख रहे हैं IT support Hindi. आज का जो टॉपिक है, जिस टॉपिक के ऊपर हम बात करने वाले हैं वो है यूट्यूब पे कैसे आप ज़्यादा से ज़्यादा व्यू या सब्सक्राइबर ला सकते हैं। देखिए फ्रेंड, काफ़ी वे होते हैं, पर ज़्यादातर लोग जो वे यूज़ करते हैं वो है पेड एड, मतलब यूट्यूब एड का। आज का जो टॉपिक है वो है यूट्यूब एड के ऊपर। मैं आपको एक पूरी कैंपेनिंग बना के दिखाऊंगा कि आप यूट्यूब पे ऊपर कैसे एड लगा सकते हैं अपने channel के लिए और कैसे वहाँ पे आप सब्सक्राइबरों के साथ साथ व्यू भी ला सकते हैं। देखिए फ्रेंड, यूट्यूब के लिए ऐड बनाना कोई बड़ी बात नहीं है, बट ऐड को ऐसे तैयार किया जाए कि आपका बजट कम से कम लगे, आपके जो पर व्यू है वो आपको पैसों में नहीं और एक पॉइंट पच्चीस सेंट्स पैसे में या पाँच पैसे में या दस पैसे में आपको एक व्यू मिले। मैं ऐसी कैंपेन आपको एक बना के दिखाऊंगा कि कम से कम पैसों में आप ज़्यादा से ज़्यादा व्यू कैसे ला सकते हैं अपने channel के ऊपर। तो फ्रेंड हमारे साथ बने रहिए। अब मैं आपको सीधा डेस्कटॉप पे लेके जाऊंगा और डेस्कटॉप में हम ये सारी चीज़ों को पूरी डिटेल से समझेंगे, ऐड कैसे लगती है, ऐड के लिए क्या-क्या करना होता है और क्या हम डेली बजट रख सकते हैं उसमें। तो मिलते हैं सीधा ही अब डेस्कटॉप की स्क्रीन पे हो, मैं आपको ये सारी चीज़ें वहाँ पे क्लियर करता हूँ।
एक अच्छी यूट्यूब एड लगाना चाहते हैं तो वीडियो को पूरा ध्यान से देखिएगा, क्योंकि इस एड में मैं आपको हर वो चीज़ के बारे में बताऊंगा जो एक अच्छी यूट्यूब एड लगाने के लिए बहुत ज़रूरी है। सबसे पहले तो मैं सीधा ही अपने उस अकाउंट पे आ गया जिस अकाउंट पे मैंने यूट्यूब एड लगानी है। यहाँ पे आपने या न्यू कैंपेनिंग के ऊपर क्लिक कीजिए या क्रिएट के ऊपर क्लिक कीजिए, दोनों ही सेम ही है। मैं यहाँ पे न्यू कैंपेनिंग के ऊपर क्लिक करता हूँ और यहाँ पे लिखेंगे न्यू कैंपेनिंग के ऊपर दोबारा से क्लिक करता हूँ। यूट्यूब एड लगाने के लिए हमें सबसे ज़्यादा ये चाहिए होता है कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग हमारी वीडियो को देखें और हमारी वीडियो पे ज़्यादा से ज़्यादा व्यू आए, बट वो सारे व्यू हमें यूट्यूब से चाहिए, किसी और जगह से नहीं। तो सबसे पहले तो हम नीचे आइएगा, यहाँ पे create a campaign without any goals and guidelines, यहाँ पे आपने क्लिक करना है। यहाँ पे क्लिक करने का क्या फ़ायदा वो आपको मैं नीचे समझाऊंगा। आप जब इस नीचे करेंगे तो यहाँ पे आप देखेंगे कि आपको यहाँ पे तीन या चार तरह की, मतलब कि आठ तरह की ऐड दिखाई गई है, जिसमें डिस्प्ले ऐड है, सर्च ऐड है, ऐप ऐड है, स्मार्ट ऐड है, अलग अलग टाइप की ऐड दिखाई हुई है। तो हमने इसमें से सिर्फ ये वीडियो ऐड को चूज करना है। अब वीडियो इसको चूज करने के बाद आपने नीचे आना फिर दोबारा हो, जैसे आप नीचे आएंगे तो आपको यहाँ पे मल्टीपल ऑप्शन दिखाई देगी, जैसे video, effect, tag, no skipper, ये वो जो भी ऐड आपको दिखाई दे रही है सारी की सारी ऐड आपको यहाँ पे ये दिखाई देगी। तो आपने यहाँ पे सीधा वीडियो ऐप पे क्लिक करना है। वीडियो ऐप पे ऑलरेडी क्लिक है तो मैं यहाँ पे कंटिन्यू कर दूंगा। अब यहाँ पे आपने जैसे ही कंटिन्यू कर लिया तो अगले पेज पे आपने क्या करना है वो ध्यान दीजिएगा। देखिए यहाँ पे सबसे पहले तो अपने नाम लिखना है जो भी आप ऐड लगाना चाहते हो। जैसे कि मैंने यहाँ पे वीडियोस यहाँ पे मैं लिख देता हूँ video, oh sorry video views, video views नाम से मैंने इसका नाम दे दिया। अब इसको हम थोड़ा सा नीचे करेंगे। वो पूछ रहा है कि आपका बजट क्या है। टोटल बजट कभी नहीं करना आपने, हमेशा डेली बजट पे जाना है। डेली बजट आप सौ रुपये भी रख सकते हो, हज़ार रुपये भी रख सकते हो। यहाँ पे आप चाहे तो पचास रुपये भी अपना डेली बजट रख सकते हो, कोई इशू नहीं है। जितना आपके पास पैसा है, जितना आप एक्सपेंड करना चाहते हैं उतना आप बजट रखिए। पर मैं आपसे ये कहूँगा कि मैक्सिमम मैक्सिमम कम से कम सौ रुपये तो रखना ही चाहिए चाहिए। तो आप सौ रुपये एक डेली बजट रख लीजिए। अब आप यहाँ पे क्लिक करिए नेटवर्क के ऊपर। देखिए नेटवर्क क्या है, तो हमेशा ही आपने YouTube नेटवर्क को ही देनी है कि आप YouTube पे ही अपनी वीडियो दिखाएंगे, किसी अदर नेटवर्क पे आप वीडियो ना दिखाइएगा, क्योंकि वो व्यू आपके काउंट नहीं किए जाएंगे वॉचिंग टाइम पे। तो इसका ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है। तो आप हमेशा ही YouTube पे क्लिक कीजिएगा। तो YouTube के बाद आपने जो ऐड है वो कहाँ चलानी है, जैसे कि मैंने कुछ सिटी क्लास सेलेक्ट की हुई है यहाँ पे, जैसे लोकेशन है, लोकेशन के अंदर आप ऑल पैन इंडिया कर सकते हैं, जैसे चंडीगढ़, हरियाणा, हिमाचल, ये मैंने कुछ सिटी सेलेक्ट की हुई है, आप वैसे भी कर सकते हैं। सिटी सेलेक्ट करना कोई बड़ा काम नहीं है। यहाँ पे आप आइए एडवांस पे सर्च कीजिए। एडवांस पे सर्च करके आप जो भी आपका एरिया है, यूपी है, बिहार है, जयपुर है, दिल्ली है, मद्रास है, कलकत्ता है, मुंबई है, जो भी है, यहाँ पे आप सर्च कीजिए एक्स वाई जेड। जिस नाम की आप सिटी को सर्च करेंगे वो सिटी यहाँ पे आपको पॉपअप करेगी, दिखाई देना शुरू हो जाएगी और आप उस सिटी को सिलेक्ट कर लीजिएगा। बड़ा ही आसान सा प्रोसीजर है, कोई ज़्यादा लंबा चौड़ा प्रोसीजर नहीं। अगर आप ऑल इंडिया करना चाहते हैं तो यहाँ पे आप ऑल इंडिया कर सकते हैं। तो यहाँ पे हमारी ये दो चीज़ें होगी। अब अगली चीज़ है लैंग्वेज। लैंग्वेज सेलेक्ट करना बहुत ज़रूरी है। लैंग्वेज जरूर सेलेक्ट कीजिएगा, हिंदी और इंग्लिश, ये दो लैंग्वेज आपने सेलेक्ट करनी ही करनी है। ये ऑटोमेटिक सेलेक्ट लैंग्वेज होती है जो आपको मिल जाती है, बट आपको ये सिलेक्ट करनी ही करनी है लैंग्वेज, ठीक है, ध्यान रखिएगा इस चीज़ का। अब उससे हम नीचे करेंगे, यहाँ पे मैं करता हूँ वीडियो रिलेटिव वीडियो। और रिलेटिव वीडियो क्या है, अगर आप चाहते हैं कि आपकी कोई रिलेटिव वीडियो है जो कि कोई बंदे की पॉपुलर वीडियो है, उसकी वीडियो के साथ आपकी वीडियो का सर्च किया जाए या उसकी स्किप बैंड पे दिखाया जाए आपकी वीडियो को उसकी वीडियो चलने से पहले, तो वहाँ पे उस बंदे का नाम सर्च कर सकते हैं या उसकी यूरल को सर्च कर सकते हैं। जैसे कि मैं आपको दिखाता हूँ, अभी एक मेरी ये वीडियो है जो को मैं यहाँ पे बंद कर लेता हूँ और यहाँ पे मैं इसको कॉपी करके इसके लिंक को यहाँ कर देता हूँ क्लिक, और यहाँ इसे कर देता हूँ पेस्ट। अब मैंने यहाँ जैसे ही पेस्ट किया तो ये देखिए जो बंदे ने सर्च की है वीडियो वो उसकी रिलेटिव वीडियो यहाँ पे नीचे आ गई है। तो ये ऐसे भी आप कर सकते हैं, रिलेटिव वीडियो के अंदर भी अपनी वीडियो को डाल सकते हैं यहाँ। तो यहाँ पे आपकी वो फर्स्ट में आपकी वीडियो दिखाएगा, सेकंड में अगले बंदे की वीडियो दिखाएगा जो पहले पे रैंक कर रही है, इसे कहते हैं रिलेटिव वीडियो। ठीक है फ्रेंड, ये आप कर सकते हैं करना चाहें तो। अगली ऑप्शन बहुत इंपॉर्टेंट ऑप्शन है, ये है get a more view with multiple platform YouTube ad. अब इसका मतलब ये हुआ कि आप जो ऐड चला रहे हैं वो यूट्यूब के मल्टीपल प्लेटफॉर्म में दिखाई जाए या नहीं दिखाई जाए। अब मल्टीपल प्लेटफॉर्म का क्या मतलब है, जैसे कि आपकी स्किप ऐड चल सकती है, आपकी बम्पर ऐड चल सकती है, आपकी टेम्पलेट ऐड चल सकती है, अलग अलग टाइप की जो ऐड है उसमें आपकी वीडियो को दिखाया जाएगा। बट जो मैं ऐड चलाता हूँ ज़्यादातर वो होती है ज़्यादातर सर्च ऐड की, हमारे कीवर्ड के ऊपर सर्च आए और तब हमारी ऐड शो करे, उसका बेनिफिट आपको ज़्यादा है। बट बेशक उसमें आपको व्यू कम मिलेंगे, बट ये है कि आपकी ऐड जब आपकी ऐड बंद हो जाएगी तो वो कीवर्ड पे रैंक करनी शुरू कर देगी। अगर आप चाहते हैं कि आपकी ऐड को बहुत सारे व्यू मिले तो आप यहाँ पे क्लिक कर दीजिए, नहीं तो इसे अनक्लिक कर दीजिएगा। यही बेस्ट ऑप्शन है आप सबके लिए। अब एडिशनल सेटिंग के ऊपर क्लिक करते हैं। एडिशनल सेटिंग में आपकी आगे डिवाइस, अब डिवाइस के अंदर काफ़ी लोग सोचते हैं कि ओल्ड डिवाइस चलना चाहिए, तो मैं आपको कहूँगा कि ओल्ड डिवाइस तो चलना चाहिए, बट ये दो चीज़ें हमेशा बंद कीजिएगा, एक टैब एक टीवी स्क्रीन। ये दोनों पे भी कोई बंदा आपको सर्च करेगा नहीं, वो जो भी ऐड आएगी वो डेफिनेटली शो करेगा आगे। तो मैं यही कहूँगा कि जब भी आप कोई भी ऐड चलाएं वो कंप्यूटर और मोबाइल के ऊपर चलाएं, क्योंकि यहाँ पे आपको बेनिफिट ज़्यादा मिलेगा और आपको सर्च ज़्यादा मिलेगी। अब आगे चलते हैं, तो इसे को आप ऐसे का ऐसे रहने दीजिए, इसको ना छेड़िएगा। अगर आप कोई डेट सेलेक्ट करना चाहते हैं, टाइमिंग सेलेक्ट करना चाहते हैं, तो मैं भी आपको यही कहूँगा यूट्यूब पे ऐड में किसी तरह का कोई टाइमिंग या डेट सेलेक्ट करने की ज़रूरत नहीं है, सीधा चलने दीजिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है। यहाँ पे भी थर्ड पार्टी को आपको इंक्लूड करने की भी यहाँ पे किसी भी चीज़ की ऑन पर नहीं है, इसे भी ऐसे रहने दीजिए। अगले पे आगे आते हैं, अगले पे हम क्लिक करते हैं और यहाँ पे मैं इसको व्यू वन कर देता हूँ। ठीक है फ्रेंड, मैंने व्यू बंद कर दिया इसे। अब यहाँ पे आप देखेंगे आके तो यहाँ पे आपको काफ़ी सारी ऑडियंस की ऑप्शन मिल रही है। तो ऑडियंस में आपको ऑडियंस नेम, अगर आप चाहते हो पर्टिकुलर नंबर बंदे के नाम पर आप जाना चाहते हैं तो वो भी यहाँ पे कर सकते हैं। जैसे किसी का channel है, आप चाहते हैं कि उस channel के ऊपर आपकी ऑडियंस आए तो वो भी कर सकती है। आप चाहे तो फीमेल, मेल या कोई एरिया सिलेक्शन करना चाहते हैं कि फीमेल इतनी देख सके, मेल इतने देख सके, तो वो सारी चीज़ें यहाँ पे आप कर सकते हैं। तो मैं आपको ये कहूँगा कि यूट्यूब ऐड में हमें कोई ऐसी चीज़ नहीं चाहिए होती कि जिसमें हमें मेल या फीमेल को डिफाइन करना पड़े। आपका जो channel है उसके रिकॉर्डिंग आप देख सकते हैं कि आपके प्रोडक्ट जो मेल या फीमेल किसके लिए हैं। अगर आप प्रोडक्ट बना रहे हैं तो, अगर आप सीधा यूट्यूबर हो, यूट्यूब पे आप व्यू बढ़ाना चाहते हैं तो वो कर सकते हैं यहाँ पे डायरेक्टली। आगे आते हैं हम, तो यहाँ पे मैं क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे आता है जो आपका जो channel है वो किस टॉपिक के ऊपर है, किस तरह की टेक्नोलॉजी के ऊपर काम कर रहा है या क्या वो चीज़ें वो दिखा रहा है। अगर आपका IT के ऊपर है तो IT के ऊपर आप टेक्नोलॉजी को यूज़ कर सकते हैं, सोशल को यूज़ कर सकते हैं। इस तरह के आपको यहाँ पे क्राइटेरिया सेलेक्ट कर सकते हैं, तो वो चीज़ें भी यहाँ पर आप पे देख सकते हैं या कर सकते हैं। तो मैं आपको यही कहूँगा कि जब भी आप यूट्यूब वाली ऐड लगाएं, प्रोडक्ट की लगाएं, जो मर्जी चीज़ की लगाएं, इन चीज़ों को सिलेक्ट करने का आपको कोई बेनिफिट नहीं है। आप कभी भी इन चीज़ों को सिलेक्ट ना कीजिएगा। जो मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस आ रहा है उसके रिकॉर्डिंग मैं आपसे बात कर रहा हूँ। अब आप किसी तरह का कोई डाटा यहाँ पे डालना चाहते हैं या अपलोड करना चाहते हैं तो न्यू सजेशन पे जाके आप कर सकते हैं, या अगर आप ब्राउज़ करना चाहते हैं तो यहाँ से आप ब्राउज़ कर सकते हैं, ऐड ऑन कर सकते हैं। तो इसको भी ज़रूरत नहीं है अगर आप इन सेटिंग को कर रहे हैं। अब आप चलते हैं एडिशनल ऑडियंस एंगेजमेंट के ऊपर। यहाँ पे आपको देखा जाएगा तो यहाँ पे भी आपको किसी तरह की किसी भी तरह की कोई एडिशनल सेटिंग की ज़रूरत नहीं है, इसे भी आप ऐसे ही रहने दीजिए। अब सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट आते हैं आपके कीवर्ड। तो कीवर्ड फाइंड जरूर कीजिएगा। अगर आपके पास कीवर्ड लिस्ट है तो वेल एंड गुड है, अगर आपके पास कीवर्ड लिस्ट नहीं है, अगर अब मैं ऐसे यूट्यूब पे काम करता हूँ तो यहाँ पे आप सर्च करेंगे तो यूट्यूब के कीवर्ड यहाँ पे सारे के सारे निकल आएंगे। तो आप चाहें तो ऐसे भी कीवर्ड फाइंड कर सकते हैं। कीवर्ड का नाम यहाँ पे लिखिए पूरा, उसके रिलेटेड जो भी कीवर्ड होगा वो यहाँ पे आपको दिखाई देगा। बस उसे add on add on add on करते रहिए, यहाँ पे वो आपकी यहाँ पे लिस्ट पे ऐड ऑन होते रहेंगे। तो ये आप कर सकते हैं। यहाँ पे आपके पास ये ऑप्शन आ जाती है। उसके बाद ऑप्शन आती है टॉपिक। अगर आप चाहते हैं कि कोई टॉपिक है जिसके ऊपर आप सर्च कर रहे हैं या कोई टॉपिक ऐसी है जिसके ऊपर आप चाहते हैं कि आपकी ऐड चले, तो आप यहाँ से टॉपिक भी सिलेक्ट कर सकते हैं। पर टॉपिक ऐड चलाने के लिए कोई पर्टिकुलर सर्विस होनी चाहिए या जिस सर्विस की आप ऐड चलाना चाहते हैं। तो मैं यही कहूँगा अगर आप सर्विस की भी ऐड चला रहे हैं तो आप इस ऑप्शन को कभी मत यूज़ कीजिएगा, क्योंकि इस ऑप्शन का कोई फायदा नहीं है उसके लिए। अब बात आती है प्लेसमेंट। प्लेसमेंट क्या होती है? अब प्लेसमेंट होती है कि channel थ्रू, वीडियो थ्रू अगर आप किसी की वीडियो का लिंक देंगे यहाँ पे, जैसे कि मैं यहाँ पे अपनी वीडियो का लिंक देता हूँ तो वो वीडियो के लिंक के साथ मेरी ऐड को कंपेयर करेगा कि जब भी ये वीडियो आए तो आपकी ऐड यहाँ पे शो करे। तो आप ऐसे भी कर सकते हैं, किसी के channel का लिंक दे दीजिए। अगर आप चाहते हैं कि उस channel पे ज़्यादा व्यू हो और आपका channel उसके channel के बिल्कुल ही सेम है तो आप ऐसा भी कर सकते हैं। बट मैं आपको दोबारा से ये कहूँगा कि ये चीज़ें करने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि इन चीज़ों का आपको इन फ्यूचर कोई भी बेनिफिट नहीं होगा। मैं चाहूँगा कि आप ज़्यादातर कीवर्ड के ऊपर ही जोर दें कि आपकी सर्च आए गूगल यूट्यूब के ऊपर और आपके कीवर्ड अपने आप पॉपअप करें। अब आ जाते हैं सबसे नीचे ऐड के ऊपर। अब यहाँ पे आप ऐड क्रिएट कर सकते हैं। जैसे कि मैंने यहाँ पे क्लिक किया तो यहाँ पे आप देखेंगे कि ये हमसे पूछ रहा है ऐड, जो ऐड आप लगाना चाहते हैं वो स्किपेबल ऐड होना चाहिए या फीड ऐड होना चाहिए। तो हम सेकंड ऑप्शन को क्लिक करेंगे, फीड ऐड होना चाहिए कि हमारी जो फीड बने उसके अकॉर्डिंग ये ऐड चले। यहाँ पे आप टाइटल लिखिएगा, जो भी आपकी ऐड का टाइटल है, जैसे मैं लिख रहा हूँ यहाँ पे कुछ भी लिख रहा हूँ तो आप प्लीज़ यहाँ पे अपने टाइटल लिखिएगा जो भी आप टाइटल देना चाहते हैं। तीन टाइटल, पहला टाइटल होगा हंड्रेड वर्ड का, दूसरा पैंतीस, फिर तीसरा ही पैंतीस वर्ड, चौथे को आप मत छेड़िएगा, और आखिरी में आता है आपका यहाँ पे, यहाँ पे आप ऐड ऑन कर सकते हैं किसी भी ऐड को। यहाँ पे आप दोबारा क्लिक कीजिए, एक और ऐड बना लीजिए, ऐड वन बनी है तो ऐड टू बना लीजिए, ऐड थ्री बना लीजिए, यहाँ पर आप अपने आप बना सकते हैं। यहाँ भी आती है सीपीसी कि आप कितने से ऐड शुरू करना चाहते हैं। आप देख सकते हैं कि वो हमें कह रहे हैं कि आप इतने से ऐड शुरू करिए, मतलब कि ज़ीरो पॉइंट फाइव फाइव से आप ऐड शुरू कीजिए। जो भी हमारे जो व्यू हैं वो इतने आएंगे इसमें से, मतलब एक हज़ार तीन सौ से लेके चार हज़ार छः सौ तक व्यू, इंप्रेशन हो गए तीस हज़ार से अस्सी हज़ार के करीब। एवरेज सीपीसी हमारी पंद्रह पैसे से पचपंजा पैसे के बीच हो सकती है। हमारे पंद्रह पैसे भी कर सकते हैं या पचवंजा पैसे भी कर सकते हैं या बीच में बीस पैसे पच्चीस पैसे भी कर सकते हैं। बजट को आप एक्सपेंड कीजिएगा, वो कह रहा कि बजट आपका वो मिनिमम बजट है उससे 95 से लेकर 100 स्पीड तक आप एक्सपेंड कीजिए, मतलब कि ज़्यादा से ज़्यादा बजट लाएंगे।